हॉस्पिटल के अंदर में अलग अलग प्रकार की पॉइजनिंग के केस आते हैं, उसी में से एक पॉइजनिंग का केस होता है kerosene poisoning. Kerosene poisoning का मतलब होता है कि किसी व्यक्ति ने अगर मिट्टी का तेल पी लिया है तो उसी को हम लोग बोलते हैं kerosene poisoning. अब अगर आपके सामने कोई ऐसा पेशेंट आ जाता है जिसने केरोसिन पी लिया है, तब ऐसे में आपको क्या करना चाहिए? तो आज के वीडियो में मैं बात करने वाला हूं इसी टॉपिक पर कि अगर किसी व्यक्ति के अंदर kerosene poisoning हो गई है तो कैसे कंफर्म करें कि उसे kerosene poisoning हुई है, किन बातों का ध्यान रखें और उसका treatment कैसे करें। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। दोस्तों, अगर कोई भी पेशेंट आपके सामने आता है जिसने पॉइजनिंग की है तो उसके अंदर कुछ सिम्टम्स दिखाई पड़ते हैं। अब kerosene poisoning में भी कुछ सिम्टम्स होते हैं। सबसे पहले तो आपको पता चल जाएगा उसकी हिस्ट्री से, जो उसके साथ लोग आए हैं वो आपको बता देंगे कि ये आदमी ने kerosene poisoning करी, यानी केरोसिन इसने पिया है। या फिर आप कैसे पता लगा सकते हैं, तो उसकी सांसों की स्मेल से आपको पता चल जाएगा किसने केरोसिन पिया है। इसके अलावा कुछ सिम्टम्स दिखाई पड़ते हैं, जैसे पेशेंट में डिजीनेस होता है, ड्राउजीनेस होता है, हेडक होता है, पेट में दर्द होता है। और जो सबसे पहचानने का तरीका अच्छा है वो ये है कि उसके ओठ, उसके जीभ और उसके अंदर का माउथ के अंदर के जो पार्ट्स होते हैं वो ड्राई होकर क्रैक होने लगते हैं अगर उसने केरोसिन पिया है तो। बहुत ज़्यादा मात्रा में पिया है तो क्रैक ज़्यादा होंगे, नहीं तो फिर उतने ज़्यादा नहीं होंगे। इसके अलावा पेशेंट में कुछ और सिम्टम्स दिखाई पड़ते हैं, जैसे ब्रोंकोस्पाज्म के लक्षण दिखाई पड़ते हैं, यानी कि पेशेंट को सांस लेने में दिक्कत होती है, उसका फेफड़ा जाम होने लगता है। ये सारी कंडीशंस हैं, ये सारे सिम्टम्स हैं जो दिखाई पड़ते हैं kerosene poisoning में। अब अगर कंफर्म हो गया है कि किसी व्यक्ति ने kerosene poisoning की है तो हमें किन किन बातों का ध्यान रखना होता है और treatment कैसे करना होता है। तो सबसे पहली बात जो बहुत ज़रूरी बात होती है हमें ध्यान रखने वाली, वो ये होती है कि ऐसा पेशेंट जिसने kerosene poisoning करी है उसका गैस्ट्रिक लीवेज नहीं कराया जाता है, यानी कि उसकी वोमिटिंग नहीं कराई जाती है। वोमिटिंग कराने पर एस्पायरेशन न्यूमोनिया होने का खतरा रहता है। एस्पायरेशन न्यूमोनिया एक ऐसी कंडीशन होती है जिसमें फेफड़े के एल्वियोलाई के अंदर वाटर भर जाता है, मतलब पानी भर जाता है, फ्लूइड भर जाता है। अब ऐसी कंडीशन में पेशेंट सांस नहीं ले पाएगा और कॉम्प्लिकेशंस बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगे। तो इस वजह से हमको यहाँ पे गैस्ट्रिक लीवेज नहीं कराना होता है। इसके बाद हमें पेशेंट का माउथ और उसके एयरवेज को क्लीन करना होता है। क्लीन करने के बाद लिक्विड पैराफिन पिलाया जाता है, 250 ml पिलाया जाता है। सिवियरिटी के अनुसार अलग अलग पोटेंसी में होता है, पर ज़्यादातर 250 ml ही पैराफिन पिलाया जाता है, जिससे उसे कब्ज की प्रॉब्लम ना आए। इतना करने के बाद व्यक्ति का एक्सरे कराया जाता है। जो पेशेंट है उसका एक्सरे इसलिए कराया जाता है ताकि ये पता लगाया जा सके कि पेशेंट को फेफड़े के अंदर में फ्लूइड तो नहीं भर गया है, यानी उसे न्यूमोनिया की शिकायत तो नहीं हो गई है। अब मान लीजिए कि एक्सरे में पॉजिटिविटी आती है, यानी कि एक्सरे में उसे न्यूमोनिया निकलता है, तो हमें क्या करना चाहिए? तो एजिथ्रोमाइसिन 500 mg का इंजेक्शन नॉर्मल सलाइन में मिला करके सुबह शाम व्यक्ति को देना चाहिए।
इसके अलावा अगर पेशेंट का पेशेंट की सांस बहुत ज़्यादा फूल रही है, यानी कि पेशेंट को ब्रोंकोस्पास्म की शिकायत आ रही है, तो उस कंडीशन में पेशेंट को हम लोग डेरीफाइलिन टू एम एल का इंजेक्शन देते हैं जब ज़रूरत पड़ती है, यानी एस ओ एस दिया जाता है। तो इस तरह से कुछ दिन तक पेशेंट को ऑब्जर्वेशन में हॉस्पिटल के अंदर में रखा जाता है, उसके बाद उसको डिस्चार्ज कर दिया जाता है जब वो ठीक हो जाता है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो जिसमें हम लोगों ने बात की मिट्टी के तेल पॉइजनिंग के बारे में, यानी कि kerosene poisoning के बारे में। वीडियो आपको कैसा लगा, अच्छा लगा हो तो चैनल को Subscribe कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों के साथ में। हमें इंस्टाग्राम पर जरूर फॉलो करिएगा। पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।